हेलो दोस्तों, मैं नीतीश कुमार झुंझुनू से आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज की हमारा वीडियो BRO Mason की चौथी क्लास यहां पर होने वाली है। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस लेके आ रहा हूं आप लोगों के लिए, जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। हालांकि BRO Mason के फॉर्म अभी भी चल रहे हैं। ओके फ्रेंड्स, तो जिस भी भाई ने अभी तक अप्लाई नहीं किया वो अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, यहाँ पे सर्पिल रूप से प्रबलित स्तंभ में सर्पिल की परिधिगत क्रिया के कारण क्या होता है? ऑप्शन ए कॉलम की क्षमता घट जाती है, ऑप्शन बी कॉलम की लचीलापन कम हो जाता है, सी कॉलम की क्षमता कम हो जाती है लेकिन कॉलम की लचीलापन बढ़ जाती है, ऑप्शन डी कॉलम की क्षमता और कॉलम की लचीलापन दोनों बढ़ जाती है। तो डी इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट है, इनमें से गलत कथन चुनिए निम्नलिखित में से। ऑप्शन ए, एक गोदाम की बाहरी दीवारों और बैग के ढेर के बीच की दूरी 30 सेंटीमीटर होनी चाहिए। सीमेंट की थैलियों को लकड़ी के तख्तों पर ढेर करना चाहिए। ऑप्शन सी, ढेर की चौड़ाई और ऊंचाई क्रम से तीन मीटर और दो पॉइंट सात जीरो मीटर से अधिक नहीं होनी चाहिए। डी, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर जो फ्रेंड्स डी ही होने वाला है, यानी कि ये दो तीनों कथन जो है सही है। ओके, तीनों कथन सही है, हमें गलत कथन चुनना है, तो इनमें से कोई भी कथन गलत नहीं है। ओके फ्रेंड, डी इसका राइट आंसर होने वाला है। फ्रेंड्स अगर कोई क्वेश्चन रिपीट हो रहा है तो उसको स्किप कर सकते हैं, हालांकि एक या दो क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हमें सही कथन चुनना है, इस बार सही कथन चुनना है। निर्माण जोड़ों को उनके स्थानों के लिए आवश्यक रूप से नियोजित किया जाता है। थर्मल विस्तार को समायोजित करने के लिए विस्तार जोड़ प्रदान किए जाते हैं। संकुचन दरारों को नियंत्रित करने के लिए निर्माण जोड़ प्रदान किए जाते हैं। डी उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर डी होने वाला, उपरोक्त सभी, यानी ऊपर के तीनों कथन जो है एकदम सत्य है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, यहाँ पे निम्नलिखित में सही कथन चुनिए। ऑप्शन ए, रेत के पत्थरों को कैलकेरियस, सिलिशियस और फेरुजिनस सैंडस्टोन में विभाजित किया जा सकता है। रेत के पत्थरों का उपयोग कर कंक्रीट अत्यधिक संकोचन के कारण दरारें। ऑप्शन डी, टूटी हुई ईंटें अच्छी आग प्रतिरोधी गुणों वाले कंक्रीट का उत्पादन कर सकती करती है। ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी होने वाले हैं, तीनों कथन सत्य है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पे प्रबलित कंक्रीट खंड के लिए अपरूपण प्रतिबल आरेख का आकार है। ऑप्शन ए पूरी तरह से परवलिक परवलयिक, ऑप्शन पूरी तरह से आयताकार, ऑप्शन सी तटस्थ अक्ष के ऊपर परवलयिक और तटस्थ अक्ष के नीचे आयताकार, ऑप्शन डी तटस्थ अक्ष के ऊपर आयताकार और तटस्थ अक्ष के नीचे परवलयिक। तो इसका राइट आंसर जो तटस्थ अक्ष के ऊपर परवलयिक और तटस्थ अक्ष के नीचे आयताकार होता है। ये आरेख का आकार के बाद की गई है फ्रेंड्स। ओके, अगला क्वेश्चन जो फ्रेंड्स यहाँ पे सीमेंट कंक्रीट बांधों बांधों के निर्माण के लिए समुच्चय सेट का अधिकतम अनुमेय आकार है। ऑप्शन ए चालीस एम एम, बी पचास एम एम, सी साठ एम एम, डी सत्तर एम एम। तो इसका राइट आंसर जो फ्रेंड्स यहाँ पे चालीस एम एम होने वाला है। निम्नलिखित में से सही कथन चुनिए। एक अत्यधिक अवशोषक समुच्चय कंक्रीट की कार्य क्षमता को काफ़ी कम कर देता है। नमी सामग्री के निर्धारण के लिए समुच्चय का विशिष्ट गुरुत्व महत्वपूर्ण है। समग्र प्रभाव का अवशोषण और छिद्र कंक्रीट की संपत्ति को प्रभावित करता है। ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर जो है डी होने वाला है। हालाँकि फ्रेंड्स आप देख रहे हैं कि ज़्यादातर को उत्तर यहाँ पर डी और उपरोक्त सभी आ रहा है, तो आपको ऐसा नहीं है एग्जाम में पूरा क्वेश्चन पढ़ना है, जो आपको राइट आंसर लगे वही आपको टिक करना, ये नहीं है कि सभी का उत्तर उपरोक्त सभी आएगा। ओके, जल सीमेंट अनुपात को सामान्यतः प्रति आवश्यक सामान्यतः प्रति आवश्यक पानी की मात्रा में व्यक्त किया जाता है। तो ऑप्शन ए दस किलो, बीस किलो, तीस किलो, पचास किलो। तो इसका राइट आंसर जो है डी, ये पचास किलो होने वाला है आवश्यक पानी की मात्रा। स्लैब में न्यूनतम कवर न तो बार के व्यास से कम होना चाहिए और न ही खाली स्थान से कम होना चाहिए। ऑप्शन है दस एम एम, पंद्रह एम एम, पच्चीस एम एम, तेरह एम एम। तो इसका राइट आंसर जो फ्रेंड्स है बी, पंद्रह एम एम से कम नहीं होना चाहिए। अगला फ्रेंड्स यहाँ पे निम्नलिखित में से सही कथन चुनिए। कम से कम एक मिनट के लिए सीमेंट मिलाया जाना चाहिए। सूखी सामग्री जोड़ने से पहले घूर्णन ड्रम में सौ दस परसेंट पानी रखा जाता है। ड्रम में अन्य सामग्री रखने के बाद दस परसेंट पानी डाला जाता है। डी उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर जो है डी होना, वो दिए गए ऊपर के तीनों कथन सत्य है।
अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, यहाँ कंक्रीट में मुख्य रूप से होते हैं। Option A cement, option B sets, option C यहाँ पर पानी, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर जो फ्रेंड्स है डी होने वाले उपरोक्त सभी कंक्रीट के मुख्य रूप होते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, है पतली आरसीसी संरचनाओं के निर्माण के लिए किस प्रकार के सीमेंट से बचा जाना चाहिए? ऑप्शन ए साधारण पोर्टलैंड सीमेंट, तेजी से सख्त होने से सीमेंट, कम गर्मी वाले cement, option D blast furnace slag cement. तो यहाँ पर इसका राइट आंसर जो डी होने वाला ब्लास्ट फर्नेस स्लैग सीमेंट। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हमें निम्नलिखित में से कौन सी आरसीसी रिटेनिंग वॉल छः मीटर से अधिक की ऊंचाई के लिए उपयुक्त है? ऑप्शन ए एल एल के आकार की दीवार, टी आकार की दीवार, काउंटर फोर्ट प्रकार, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर जो यहाँ पर काउंटर फोर्ट प्रकार होने वाला है। ओके फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, यहाँ पे मात्रा के अनुसार एक अनुपात तीन अनुपात छः अनुपात कंक्रीट मिश्रण के बैचिंग के लिए 50 किलो सीमेंट के प्रति बैग के लिए आवश्यक सामग्री है। ऑप्शन ए 70 लीटर रेत और 120 लीटर सेट समुच्चय, ऑप्शन बी 70 किलो रेत और 140 लीटर समुच्चय, ऑप्शन सी यहाँ पर 105 लीटर रेत और 140 लीटर सेट्स समुच्चय, ऑप्शन डी यहाँ पर 105 लीटर रेत और एक सौ दो सौ दस लीटर यहाँ पर समुच्चय। तो इसका राइट आंसर है जो फ्रेंड्स यहाँ पे डी होने वाला 105 लीटर रेत और एक सौ दो सौ दस लीटर सेट समुच्चय। अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स, यहाँ निम्नलिखित में सही कथन चुनिए। एक व्यवहारिक कंक्रीट के लिए लगाव आवश्यक है। संगति कंक्रीट की व्यवहारिकता को प्रभावित नहीं करती। यदि कंक्रीट मिश्रण सूखा है तो मंदी अधिकतम है। डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है सही कथन डी इनमें से कोई नहीं, यानी तीनों के तीनों कथन जो है गलत है, रॉन्ग है। अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स है जिस सतह पर कंक्रीट के लगातार दो स्थान मिलते हैं उसे कहा जाता है। ऑप्शन ए संकुचन संयुक्त जॉइंट, विस्तार जॉइंट, निर्माण जॉइंट, डी दोनों ए और बी। तो इसका राइट आंसर जो सी होने वाला है, इन्हें निर्माण जॉइंट कहते हैं। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में सही कथन चुनिए। जल सीमेंट पेस्ट जलयोजन के कारण कठोर हो जाता है। सख्त होने के दौरान सीमेंट समुच्चय को एक साथ बांधता है। सेट सीमेंट कंक्रीट को ताकत, स्थायित्व और पानी की मजबूती प्रदान करता है। उपरोक्त सभी डी। तो जैसा कि आपको देखने से पता चल जाए इसका राइट आंसर जो है डी होने वाला है, उपरोक्त सभी।
तो फ्रेंड्स ये है आज की हमारी क्लास का अंतिम क्वेश्चन है। दिए गए पानी की मात्रा के लिए कंक्रीट की कार्यशीलता अच्छी है यदि समुच्चय है, गोल समुच्चय है, अनियमित समुच्चय है, कोणीय समुच्चय है, परतदार समुच्चय है। तो इसका राइट आंसर जो है ए, गोल समुच्चय होने वाला है। ओके फ्रेंड्स, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay home stay safe. Comment section में जरूर बताना वीडियो कैसा लगा और क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। जय हिंद।